बेटी भी बहुत बिमार हो गई थी, उसको किरनी में प्राब्लम इंफेक्शन हो गया था, तब भी मैं घबरा गए थी, प्रेग्डन्ट थी वो, तब मैं अपने घर से, मॉडल टाउन से यहां तक नंगे पैर आई थी नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल प्रभुभक्ती में मैं हूँ आपके साथ श्वाता चोहान, आज हम आए हैं देश की राजधानी दिली के 100 साल पुराने ज़ंडे वाला माता मंदिर में, जहां पर पहले अरावली परवत की श्रंकला हुआ करती थी, अब इस अराव वाले भक्तों की सभी मुरादे पूरी होती हैं, चानेंगे यहां पर आने वाले भक्तों की रोचक कहानियों के बारे में मैंने का माता जी आपनी ही समझालना है, और शाम को कॉल करी वो तब यह ठीक थी उसकी, तो विश्वास है ना, तो भीना विश्वास के थोड़ी कुछ चलता है, कहीं तो आदमी विश्वास करेगा ना, या नहीं करेगा, और उसने आज वो अपना खुदो महीने के होने व खुश है, और जब एक, क्योंकि मेरी बेटी भी बहुत भीमार हो गई थी, उसको किरनी में प्रॉब्लम इंफेक्शन हो गया था, तब ही मैं घब रागे थी, प्रेग्टन थी वो, तब मैं अपने घर से, मॉडल टाउन से, यहां तक नंगे पैर आई थी. क्यों सालों से आप मंदिर आ रहे हैं? क्यों से, मुझे अपने साथ कोई आना चाहें, तो मैं उसका भी कर सकते हूं, दिन बाए दिन मुझे रिजर्ट अच्छा मिलता गया, मातरा नहीं किरपा होते हैं, और बीच में नहीं आती तो लगता है, कि हाँ कुछ छूट रहा है, कुछ गलत हो रहा है, जाना चाहिए, बेटे होने के बाद बीच में नहीं चोड़ दिया था, तो मुझे खुद को कभी मैसूस होने लगी था, अगर नहीं कोई बोले, खुद को ही फील होने लग गया था, और यह लगता ही है, कि मातरा नहीं बैटे हो, साक्षात बैटे हो, सब की सुनती है, यह है, बस अच्छ झाल